नमस्कारम दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल cook with kili में। तो आज मैं आपके साथ नारियल के लड्डू की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। एकदम हेल्दी पौष्टिक ये लड्डू बनाना बहुत ही आसान है। ये लड्डू हमारी स्किन और बालों के लिए बहुत ही फायदेकारक है। ये लड्डू बहुत ही कम समय में बन जाते हैं और खाने में भी बहुत टेस्टी और हेल्दी है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने नारियल दो लिए हैं। दो नारियल को मैंने कद्दूकस कर लिया है। नारियल के लड्डू बनाने के लिए पहले तो हम एक पैन में लेंगे एक चम्मच जितना घी और घी को हम गर्म होने के लिए रख देंगे। जब तक कि घी पिघल जाए तब हमें इसमें जो हमने कद्दूकस किया है नारियल उसको हम इसमें ऐड कर देंगे और उसे घी के साथ बहुत ही अच्छी तरह से भून लेंगे। तो हमें यहाँ घी के साथ जो नारियल का कद्दूकस किया हुआ है उसको हम यहाँ पे 2 से 3 मिनट तक ऐसे चलाकर भून लेंगे। गैस को हमें मध्यम आंच पर रखना है और इसे चलाते ही रहना है हमें। 3 मिनट के बाद नारियल अच्छे से भून गया है। तो अब हम इसमें 400 ml जितना दूध ऐड कर देंगे। अगर मलाई वाला दूध हो तो भी अच्छा है, लेकिन यहाँ पे मैं मलाई के बिना ही दूध का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो इसे भी हम अच्छे से दूध के साथ पका लेंगे। इसे पकने में 10 से 15 मिनट होते हैं। तो हमें गैस को धीमी आंच पर रखना है और इसे दूध में ही पका लेना है। दूध में उबाल आ गया है तो हमें इसे चलाते रहना है जिससे कि जो दूध है वो बाहर ना निकले। हमें इसे जब तक कि दूध हमारा पूरा ख़त्म ना हो जाए तब तक हमें इसे इस तरह से चलाते रहना है। गैस को हम मध्यम आंच पर कर देंगे। 10 से 15 मिनट हो चुके हैं और हमारा दूध भी अब बहुत ही कम रहा है। तो अब हम इसमें चीनी ऐड कर देंगे। आप अगर बहुत मीठा पसंद करते हैं तो थोड़ी सादा चीनी ऐड कीजिए। तो यहाँ पे स्वाद अनुसार जितना हमें मीठा पसंद है उसके अनुसार हम इसमें चीनी ऐड कर देंगे। उसे भी हम अच्छे से चलाएंगे, मिक्स करेंगे और गैस को रखेंगे मध्यम आंच पर। चीनी भी अपना पानी छोड़ेगी तो हमें इसे चलाते ही रहना है जब तक कि जो नारियल है वो तला ना छोड़ दे, एकदम से जो लिक्विड है वो न रहे। तो अब आप देख सकते हैं कि बहुत ही कम दूध इसमें बचा हुआ है। तो अभी भी हमें इसे चलाना है। तो अब बिल्कुल इसमें दूध नहीं रहा है। अब बस हमें इसे थोड़ा सा चला के ठंडा होने के लिए रख देना है। बहुत ठंडा नहीं करना है हमें, बस हम जितना हम लड्डू बना सके उतना ही हमें इसे ठंडा करना है। तो बस अब हाथ में थोड़ा सा घी लेकर हम दोनों हाथ से लड्डू बना लेंगे इस तरह से। गरम गरम ही हमें लड्डू बना लेने हैं। तो हमारे लड्डू बनके तैयार हो चुके हैं। अगर आपको ये मेरी लड्डू की रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए जिससे कि मेरे नए आने वाले वीडियो की रेसिपी आपको पहले मिल सके। Thank you for watching. मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। जय हिंद।